Let's move forward. यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, एरिया ऑफ इनवर्स फंक्शन, ठीक है। उसका, उसमें फर्स्ट पॉइंट क्या बोला, to find area bounded by y is equals to f inverse x, we can equivalently find area bounded by y is equals to fx and in all rest of the terms interchange x and y। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि पहले तो इनवर्स का क्या मतलब होता है, अगर फंक्शन से if you can recall then inverse के लिए जो x एंड y होगा वो फंक्शन के लिए y एंड x होगा, यहाँ तक ठीक है। तो अगर मान लिया कहीं पे भी f इनवर्स इन्वॉल्व है तो अगर मैंने इसमें x और y इंटरचेंज किया तो y is equal to f x आ जाएगा, ठीक है। तो अगर f इनवर्स से और x एक्सिस, मान लिया मेरे को उसने बोला कि f इनवर्स और x एक्सिस के बीच में x is equal to one and x is equal to five के बीच में ये एरिया निकालो, ठीक है। Y is equal to f inverse x axis के बीच में bounded area between x is equal to one and x is equal to five. Now you should appreciate कि अगर मैं x एक्सिस को y एक्सिस बोल दूं और y एक्सिस को x एक्सिस बोल दूं, ठीक है, तो मतलब इट इज समथिंग लाइक कि ये x एक्सिस है, ये y एक्सिस है, इफ यू कैन सी, इसको मैं फ्लिप करके ऐसे कर दूं तो it will become y axis and this will be x axis, right? You are supposed to look at the camera, right? तो एरिया जो है वो तो चेंज होगा नहीं, जितना पहले आ रहा था अभी भी उतना ही आएगा। तो दैट मीन्स कि ये वाला एरिया निकालने के लिए व्हाट आई कैन डू कि एक्स और वाई को आइडेंटिकली इंटरचेंज कर दिया, उसका मतलब एक्स एक्सिस की जगह मैंने बोल दिया वाई एक्सिस, ये ठीक है। एफ एक्स की जगह मैंने बोल दिया कि सॉरी एफ इनवर्स की जगह मैंने बोल दिया y is equal to f x, ये भी एक्स और वाई को इंटरचेंज करके मिल गया। और x is equal to one से x is equal to five की जगह हमने बोल दिया y is equal to one से y is equal to five. अब ये एरिया निकाल लिया, ठीक है, पहला चीज़ तो ये हो गया। दूसरा, ऐसा करने के पीछे पर्पस क्या है, ऐसा उस क्वेश्चन में कर सकते हैं जिसमें हमें एफ इनवर्स एक्स का डेफिनेशन ना मिल रहा हो, ठीक है, y in terms of x ना मिल रहा हो। तो यहाँ पे जैसे ये एरिया निकालने के लिए मेरे को y dx करना पड़ेगा, वो करने की बजाय ये ठीक, अगर वो नहीं निकला, अगर मान लिया एफ इनवर्स ही निकला है तब तो कोई जरूरत ही नहीं फालतू दिमाग लगाने का, फिर तो हमने एफ इनवर्स को इंटीग्रेट कर लिया। अगर हमें एफ एक्स पता है और एफ इनवर्स का एक्सप्लिसिट फॉर्म में नहीं आ रहा है, ठीक है, तो फिर ऐसे कर सकते हैं। अच्छा, हमने बोलने के लिए ऐसे बोला कि वाई एक्सिस वाला एरिया निकाल लिया, इफेक्टिवली जो ये एरिया निकालेंगे वो निकालेंगे एक्स एक्सिस की हेल्प से, ठीक है, क्योंकि y is equal to f x को अगर हमने वाई एक्सिस पे इंटीग्रेट किया तो मेरे को एक्स डी वाई लिखना पड़ेगा। तो एक्स डी वाई लिखने का मतलब है कि मेरे को एक्स चाहिए वाई के टर्म्स में एफ एक्स की डेफिनेशन से। अगर वो निकल पाता तो, तो फिर सीधा सीधा यही एफ इनवर्स ही निकल जाता, ये ठीक है, यही निकल आता। तो वो जहाँ पे नहीं निकल पाए उसी के लिए हमने ऑल्टरनेट तरीका बताया। तो मैंने क्या बोला कि लिख तो हमने वाई एक्सिस पे लिया, बट इसको निकालेंगे एक्स एक्सिस की हेल्प से। ये ठीक है, वो कैसे, वो अभी क्लियर हो जाएगा। Let's take first example, let f x बराबर x cube plus four x. ये ठीक है, एक्स क्यूब भी इंक्रीजिंग फंक्शन है, फोर एक्स भी इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो increasing plus increasing increasing function होगा, तो ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन आ गया। ये ठीक है, ऑब्वियसली ओरिजिन से पास करा है, तो हमने ऐसे रफ ग्राफ बना दिया, इंक्रीजिंग जीरो से पास करने वाला, ओरिजिन से पास करने वाला। Then find the area bounded by y is equals to f inverse x and x axis and f inverse x के बीच में एरिया चाहिए, between the limit x is equals to minus five and x is equals to sixteen area and x is equals to sixteen. तो इसमें हमने क्या किया, यहाँ से सोल्यूशन शुरू हो गया कि आइडेंटिकली x और y को इंटरचेंज कर दिया। ठीक है, तो y is equals to f inverse x में इंटरचेंज किया तो I'll get y is equals to f x, x axis की जगह I'll get y axis and x is equals to minus five and x is equals to sixteen की बजाय I'll get y is equals to minus five and y is equals to sixteen. तो हाँ, अब जैसे रफ ग्राफ ये हो गया, ओरिजिन से पास कर रहा है, इंक्रीजिंग फंक्शन है, और y is equals to minus five ये लाइन हो गया, y is equals to minus sixteen ये हो गया। ठीक है, तो ये जो शेडेड एरिया है ये मेरे को निकालना है, बट ये एरिया निकालने के लिए y axis पे इंटीग्रेट नहीं करेंगे, क्योंकि जैसे मैंने पहले बोला कि यहाँ से x cube plus four x, मतलब ये ऐसे लिखा है y बराबर x cube plus four x, तो अगर मैं यहाँ से x निकालूं तो निकलेगा ही नहीं। क्यूबिक को कैसे सॉल्व करें, क्वाड्रेटिक होता तो चलो हम फॉर्मूला लगा लेते, क्यूबिक में से x कैसे निकालें, ये ठीक है। इसलिए ये एरिया कैलकुलेट करने के लिए हमने क्या किया कि इस पॉइंट से इस पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया एक्स एक्सिस पे, तो एक ये रेक्टेंगल आ गया, ये ठीक है। ओके, let me show, ठीक है, थोड़ा सा पार्ट बना लिया। मेरे को ये एरिया चाहिए, तो उसके लिए मैंने क्या किया, परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, तो O A B C rectangle आ गया। इस रेक्टेंगल का एरिया निकाल लिया। अच्छा, अगर मैं y is equal to f x and x axis के बीच में एरिया निकालूं, मतलब ये वाला एरिया निकालूं, तो रेक्टेंगल के एरिया में से ये एरिया घटा दिया तो ये वाला एरिया बच गया। ठीक है, ऐसे ही करेंगे अब सॉल्व। अब ये एरिया निकालने के लिए मेरे को a चाहिए, a मतलब x coordinate चाहिए इस पॉइंट का, ठीक है, जिसका मेरे को y coordinate पता है 16, इसलिए मैंने ये 16 के बराबर कर दिया, y यहाँ से x निकाला, ठीक है, और x क्या निकला, x बराबर 2। ये x बराबर 2 कैसे निकला, क्यूबिक को सॉल्व वॉल्व नहीं किया, ये तो सिंपली हमने ऐसी तुक्का मारा है, ये ठीक है, हिट एंड ट्रायल से x बराबर 2 निकला है। ऐसी माइनस फाइव पे वैल्यू कितना निकला है, माइनस वन। तो ये जो दो वैल्यूज आए x is equal to minus one and x is equal to two, ये दोनों हिट एंड ट्रायल से आए। ठीक है, अब इंटीग्रेट कर लिया। जैसे ये वाला एरिया निकालने के लिए माइनस वन से जीरो तक इंटीग्रेट कर दिया, नीचे का है इसलिए माइनस लगा लिया, तो इंटीग्रेट करके ये आ गया।
ठीक है, ऐसी ये वाला एरिया जो है वो जीरो से टू तक इंटीग्रेट कर दिया, ये आ गया। तो टोटल एरिया के लिए क्या किया, ये सिक्सटीन इंटू टू वो तो हो गया इस रेक्टेंगल का एरिया, ये ठीक है, जिसमें टू ये है और हाइट सिक्सटीन है, उसमें से ये ए टू निकाल दिया एंड सिमिलरली ये निकाल दिया। ठीक है, okay, next question then, find the area bounded between these two curves in the first quadrant. अच्छा, इन दोनों का उसमें क्या है कि y square is equal to four a x जो पैराबोला होगा वो तो ओरिजिन से ऐसे बनेगा राइट हैंड साइड पे, बट अगर हमने x को x प्लस ए से रिप्लेस कर दिया तो ये a से लेफ्ट हैंड साइड पे शिफ्ट हो जाएगा, तो ग्राफ ऐसे बनेगा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में नोटिस करने लायक चीज़ क्या है कि इस इक्वेशन में और इस इक्वेशन में क्या अंतर है। केवल एक अंतर है कि इसमें अगर मैं x और y को इंटरचेंज कर दूं तो ये आ जाएगा, ये ठीक है। तो इसको हम फंक्शन तो नहीं बोल सकते बिकॉज ये तो फंक्शन ही नहीं है, ये ठीक है। तो इनवर्स फंक्शन तो नहीं बोल सकते हम एक दूसरे का, बट इनवर्स टाइप का ही कॉन्सेप्ट है, ये ठीक है। इसमें x और y को इंटरचेंज किया तो ये आ जाएगा। तो जो दूसरा ग्राफ है ये ठीक है, दिस इज माइनस ए, तो दूसरा ग्राफ कुछ ऐसे बन जाएगा, दूसरा पैराबोला जो है, ठीक है, वो इस पहले पैराबोला का ही रिफ्लेक्शन होगा y is equal to x में। ठीक है, तो उससे हमें क्या पता लगा y is equal to x से कि अगर मैंने ये लाइन ड्रॉ किया तो सिमेट्री से ये दोनों point of intersection y is equal to x पे लाई करेगा। ठीक है, तो अगर मेरे को area bounded between these two curves चाहिए तो ये टोटल एरिया चाहिए। उसके लिए मैंने क्या किया, अच्छा उससे पहले ये पॉइंट मान लिया ए है और ये पॉइंट मान लिया बी है, तो ये एरिया निकालने के लिए मेरे को ए और बी के लिए सॉल्व करना पड़ेगा, ए और बी के कोऑर्डिनेट्स चाहिए। अब ए और बी के कोऑर्डिनेट्स निकालने के लिए ये ऑब्जर्वेशन काम में आएगा कि जो दोनों कर्व हैं वो y is equal to x में एक दूसरे का रिफ्लेक्शन है, hence these point of intersection will lie on the curve y is equal to x। ठीक है, इसकी जरूरत क्यों पड़ी, अगर मान लिया मैंने पॉइंट बी क्या है, इन दोनों पैराबोला का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, तो बी को तो हम ऐसे निकाल सकते हैं, दोनों पैराबोला सॉल्व किया, तो दोनों पैराबोला सॉल्व करने के लिए हमने क्या किया, यहाँ से x उठा के इस इक्वेशन में रखा, वो जो इक्वेशन आएगा वो y में चार डिग्री का इक्वेशन आएगा, वो चार डिग्री के इक्वेशन को सॉल्व करने का कोई तरीका ही नहीं। ठीक है, तो अगर सीधा सीधा हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करें तो नहीं होगा सॉल्व। उसकी बजाय हमने क्या किया कि इसको y is equal to x के साथ सॉल्व कर लिया किसी भी एक पैराबोला का। तो y is equal to x के साथ सॉल्व करने पे यहाँ पे ये क्वाड्रेटिक बन गया। अब ये सॉल्वेबल है, इससे x का दो वैल्यू आएगा, एक a के लिए आ जाएगा, एक b के लिए आ जाएगा।
ठीक है, ये उसका कैलकुलेशन है, ये दो पॉइंट्स आ गए। अगर वैसे चार डिग्री का इक्वेशन आ जाए तो हम ऐसा भी सोच सकते हैं कि हिट एंड ट्रायल से सॉल्व कर लिया, बट यू कैन अप्रिशिएट कि ये जो वैल्यूज़ हैं ये हिट एंड ट्रायल से सोचा नहीं जा सकता, ये कोई ऐसा नॉर्मल वैल्यूज़ नहीं है कि जो हिट तुक्का लगा के ये वैल्यू में पता लग जाए। तो ये ऑब्जर्व करना इसमें इंपॉर्टेंट है कि y is equals to x पे ही ये लाइक करेगा। ठीक है, ये प्रॉब्लम जेई में पहले आ चुका है, जेई क्वेश्चन है। उसका तो सिंपल इंटीग्रेशन, जैसे टोटल एरिया निकालने के लिए इतना एरिया निकाल के डबल कर सकते हैं, ये ठीक है, क्योंकि y is equals to x के बाद ग्राफ सिमेट्रिक है। ये एरिया कैसे निकलेगा, ये वाला पैराबोला ले लिया एंड y बराबर x लाइन ले लिया, तो upper curve minus lower curve करके a से b तक इंटीग्रेट कर लिया। यहाँ तक ठीक है, आई होप। ओके, फिर आगे क्या है, ये points to remember, area of ellipsis pi a b, ये याद कर लिया। Second, in case of rectangle, triangle, trapezium, rhombus, parallelogram और circle, try to find area using geometry. मतलब इंटीग्रेशन, ये तो मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि इंटीग्रेशन की बजाय पहले हमने ज्योमेट्री से देखा कि ज्योमेट्री से निकल रहा है या नहीं निकल रहा है। तीसरा क्या है, look at the symmetry in the question. अगर क्वेश्चन में सिमेट्रिक एरिया आ रहा है तो उससे हो सकता है कि हमारा कैलकुलेशन कम हो जाए। ठीक है, फर्स्ट LECTURE में हमने कुछ ऐसे बोला था कि ऐसे करके कोई ग्राफ बना था, फिर हमने बोला था कि ऑड फंक्शन है, ऑड फंक्शन है तो ये एरिया और ये एरिया हमें कैलकुलेट करना था, बराबर ही होगा, तो केवल ये निकाल के डबल कर सकते हैं, तो मेरे को दोबारा इंटीग्रेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, ये सिमेट्री का यूज़ ये। ठीक है, if interchanging x and y in one of the equation gives the equation of, ये तो वही चीज़ हो गया जो जस्ट अभी बोला कि अगर एक इक्वेशन में एक्स और वाई को इंटरचेंज करके दूसरा कर्व आ रहा है तो उन दोनों का point of intersection x is equal to y पे लाइक कर सकते हैं। ठीक है, जैसे इसका एप्लीकेशन कहाँ था ऊपर वाले क्वेश्चन में। फिर आगे क्या है, एरिया यूजिंग कर्व स्केचिंग। इसमें एरिया का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, इसमें तो बस जैसे उसने बोला find the area bounded by these two curves, ये ठीक है, ये तो सिंपल पैराबोला हो गया। ये कर्व जो है वो कर्व स्केचिंग से बना सकते हैं। ठीक है, कर्व स्केचिंग एप्लीकेशन और डेरिवेटिव में पढ़ाया गया था। ठीक है, अच्छा कुछ क्वेश्चन में जैसे ये क्वेश्चन है y is equal to इतना and y is equal to इतना, इन दोनों के बीच में मेरे को ग्राफ चाहिए, इन दोनों के बीच में मेरे को एरिया बाउंडेड चाहिए। ठीक है, तो पूरा कर्व स्केच करने की जरूरत ही नहीं है, मेरे को तो बस क्या चाहिए कि कहाँ कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है। अगर उसने बोला कि area bounded by these two curve और इतना बोल के चुप हो जाए तो उसका मतलब क्या है कि ऑफकोर्स ये दोनों कर्व कम से कम दो बार इंटरसेक्ट कर रहा होगा तभी एरिया बाउंड होगा।
तो वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालने के लिए हमने इसको ऐसे सॉल्व कर लिया, ये ठीक है। तो आ गया E x L N x बराबर L N x upon E x. तो यहाँ से एक तो इस एल एन एक्स की वजह से आ गया x is equal to one, और फिर जो बचे हुए को बराबर किया वहाँ से आ जाएगा ई एक्स का स्क्वायर बराबर वन और x is equal to plus minus one by e. तो माइनस तो हो नहीं सकता लॉग के डोमेन की वजह से, तो x is equal to one by e, ये आ गए दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इसमें बहुत सारा कैलकुलेशन बच जाएगा। कहने को तो मैंने बोला है कि कर्व स्केचिंग से करेंगे, but that is not required. क्यों? क्योंकि ये जो फंक्शन है e x into L N x, this is continuous zero के आगे। ऐसे ही L N x upon e x is also continuous zero के आगे, जो इनका डोमेन है, डोमेन जीरो के आगे, ठीक है। और सॉल्व करने पे केवल दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिला, तो उसका मतलब क्या है कि x बराबर वन से लेके, सॉरी वन बाई ई से लेके वन तक एक कर्व हमेशा ऊपर होगा और दूसरा कर्व हमेशा नीचे होगा। वन बाई ई और वन के बीच में वो एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेगा। क्यों क्रॉस नहीं करेगा? क्योंकि अगर क्रॉस करता तो फिर एक और पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ जाता, वो तो है नहीं। तो उसका मतलब क्या है कि इसमें तो मैं एरिया सीधा ऐसे निकाल सकता हूँ एफ माइनस जी, क्योंकि ये क्रॉस नहीं कर रहा है इसलिए आई राइट डाउन पहला कर्व माइनस दूसरा कर्व, कोई भी, ये ठीक है। बस पूरे पे आंसर पे मॉड ले लिया इंटीग्रेट करके, जो भी आंसर आया वन बाई ई से लेके ई तक, सॉरी वन बाई ई से लेके वन तक, इसका मॉड ले लिया। इसमें एरिया कैंसिल आउट नहीं होगा क्योंकि मेरे को पता है कि इन दोनों के बीच में कहीं इंटरसेक्ट कर ही नहीं रहा। तो इस क्वेश्चन का answer even without knowing the curve I can write down कि एक तो था e x into L N x, किसी भी कर्व को पहले लिख लिया, और एक था L N x upon e x, ये ठीक है। इसको इंटीग्रेट कर लिया और अगर वैल्यू नेगेटिव आए तो पूरे के ऊपर इंटीग्रेट करने के बाद जो आंसर आए उसके ऊपर मॉड लगा लिया, ठीक है। अब इंटीग्रेट कैसे करेंगे वो इंटीग्रेशन क्वेश्चन है। इस पे तो ये एफ एफ डैश लग जाएगा, लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन बाई एक्स लिखा है, और इसमें बाई पार्ट लगा लिया, ठीक है। I can show you the curve as well कि कर्व कैसा दिखाई देगा। कर्व ऐसा दिखाई देगा, ये ठीक है। एक कर्व ये, दूसरा कर्व ये, वन बाई ई और वन के बीच में ये बाउंडेड एरिया है। बट इसमें मैंने क्या बोला कि कर्व स्केच करने के लिए एनर्जी खर्च करने की जरूरत ही नहीं, ये ठीक है, विदाउट उसके ऐसे हो जाएगी, स्पेशली ऑब्जेक्टिव में तो जहाँ टाइम कम है। तो ये जो बाकी एग्जाम्पल लिखे थे अभी हमने, ये ठीक है, वो नोट कर लिया, ठीक है। I am pausing, मतलब I am going slow, you are suppose to pause and write down the example, then try to solve it yourself and then match the solution.
ठीक है, prove that the area bounded by ये, ठीक है, ये भी ये फंक्शन में हम पढ़ा चुके हैं कि इसका ग्राफ कैसे आएगा। ठीक है, prove that the areas S naught, S one, S two bounded by x axis and half wave. Half wave का मतलब ये, ठीक है, इतना पोर्शन, क्योंकि इसका जो ग्राफ आएगा वो ऐसा आएगा, ये जो बना हुआ है ये, ठीक है, साइन टाइप ऐसे का ये ग्राफ आएगा। तो एक्स एक्सिस के बीच में जो एरिया है उनको हाफ वेव बोला है, तो मतलब ये एस नॉट एरिया हो गया, ये वाला एरिया एस वन हो गया, ये वाला एरिया, फिर ये एरिया एस टू हो गया, फिर ये S three and so on. Question में प्रूव करना है कि ये जो एरियाज हैं S naught, S one, S two, ये सब जीपी फॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, कोई भी एक जनरल पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ले लिया, जैसे y बराबर ऐसे लिखा है e ratio minus alpha x into sine beta x. ये ठीक है, कुछ बच्चों को शायद ऐसा लग रहा होगा I am going through bit fast, but ऐसा नहीं है। अगर तुमने फंक्शंस के VIDEO देखे हैं तो यहाँ पर वहाँ पे मैं ये सारी चीज़ें ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, there is no point of repeating the things. तो अगर वो तुमने देखा है तो तुम्हें अपने आप समझ में आ रहा होगा। ठीक है, क्योंकि इसका ग्राफ कैसे बनेगा वो हमने डिटेल में फंक्शन में डिस्कस कर चुके हैं, और वहाँ पे हम ये भी बोल चुके हैं ये जीरो कब होगा, उसके हिसाब से ये दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ जाएंगे। ठीक है, अब मेरे को क्या प्रूव करना है कि S naught, S one, S two, S three ये सब जीपी में है। तो मैं ऐसे नहीं कर सकता कि एस नॉट निकाला, एस वन निकाला, एस टू निकाला और वो तीनों अगर जीपी में आ जाए तो मैं बोल दूँगा ये सब जीपी में। नहीं, अगर वो तीनों जीपी में आ जाए तो वो तो ऐसा हो सकता है बाई चांस वही केवल जीपी में आया, अगले वाला आया ही नहीं। तो मेरे को तो जनरल प्रूव करना पड़ेगा ये। ठीक है, जनरल कैसे प्रूव करेंगे कि हमने केथ साइकिल ले लिया ये, ठीक है, तो उसके लिए ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ जाएंगे, इसके बीच का एरिया निकाल लिया इसको, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक इंटीग्रेट किया, जो आंसर आ गया मेरा वो लास्ट में आके ये आंसर आ गया। ठीक है, ऐसे करके कुछ आ गया, इसको इवेल्युएट कर लिया। अब क्या है, के तो जनरल है, के की जगह अब मैंने इसमें के प्लस वन रखा तो अगली वाली साइकिल का एरिया आ गया, उन दोनों का रेशियो ले लिया, तो उन दोनों का जो रेशियो आया वो के से इंडिपेंडेंट आ गया। इसका मतलब क्या है कि S one upon S naught हो चाहे S two upon S one हो, ये सब रेशियोज बराबर है, तो जीपी प्रूव हो गया, बस जीपी में आ गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लो, मतलब नोट कर लो और सॉल्व कर लेना। ये सब एरिया में मैंने क्या बोला, इंटीग्रेशन है, वो इंटीग्रेशन पढ़ाया जा चुका है, बाकी ये सब कर्व स्केचिंग है वो आना चाहिए ये, ठीक है, वो एओडी में पढ़ाया जा चुका है कर्व स्केचिंग में, तो दोबारा वो सारी चीज़ें बोलने का कोई सेंस नहीं है। If you are not comfortable तो जाके वो वीडियोस देखो पहले ये, ठीक है। Find the area enclosed by this, ठीक है, फर्स्ट पार्ट ये। तो इसमें क्या है कि एक कर्व बोल के बस फिर चुप हो गए। तो अगर मैं बोलूँ find area enclose by this curve, बस एक ही कर्व का नाम लिया, तो उसका मतलब क्या है उस कर्व के अंदर कोई लूप आ रहा होगा, जैसे सर्कल है, इलिप्स है, ये ठीक है। इसमें हम ये वर्ड यूज कर सकते हैं, find area enclose by circle, find area enclose by ellipse, but find area enclose by parabola ये नहीं बोला जाएगा। तो ये जो कर्व है उसको अगर ड्रॉ करोगे तो ऐसे ग्राफ बनेगा, तो ये लूप आ गया, तो बेसिकली ये एरिया पूछा जा रहा है। ये तो फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट क्या बोला है, find area enclose by the above curve and the line x is equal to a. तो कर्व तो ये हो गया, लाइन ये हो गया, ठीक है। थियोरेटिकली इस लाइन और इस कर्व के बीच में ये बेसिकली लाइन जो है वो एसिम्प्टोट है, मतलब इस लाइन को ये कर्व इन्फिनिटी तक अप्रोच करेगा, इधर भी और इधर भी। तो थियोरेटिकली तो ये कोई एरिया बाउंड ही नहीं होगा, यहाँ तक ठीक है। एरिया इनक्लोज बोला जाए तो कोई भी एरिया इनक्लोज नहीं है, क्योंकि बंद ही नहीं हुआ एरिया, ये तो ओपन है, इन्फिनिटी तक जा रहा है। बट ऐसे केसेस में अगर मान लीजिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाए, पहली बार तो आईआईटी में आएगा नहीं ऐसा, बट अगर मान लीजिए ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाए और चारों ऑप्शंस में ये कहीं हो ही ना, चार ऑप्शन में नंबर लिखे हैं मान लिया तीन चार पाँच दस कुछ ऐसे करके, तो अब तो हमारे पास ये आंसर ऑप्शन बचा ही नहीं कि there is no such bounded area. तो उस वाले केस में हम क्या करेंगे कि यही एरिया कैलकुलेट कर लिया, ये ठीक है, इसका लिमिटिंग वैल्यू आ रहा होगा और जो लिमिटिंग वैल्यू है वो आंसर बता दिया, ये ठीक है। दो I have said theoretically कि क्वेश्चन गलत है, क्वेश्चन गलत नहीं है, मतलब इसको हम ये बोलते हैं कि there is no such enclosed area because area बंद ही नहीं हुआ, क्लोज ही नहीं हुआ कहीं। फिर अगला question, find the area of the region in the first quadrant bounded by left on the y axis, ये हो गया, ये ठीक है। Below by the line y is equals to x by four, वो ये लाइन हो गया, and the above left by y is equals to one plus root x, ये ठीक है, वो ये वाला कर्व हो गया, एंड फोर्थ कर्व ये वाला हो गया, ठीक है। तो इन चारों से बाउंडेड एरिया ये आ जाएगा, आप कैलकुलेट कर लो ये सब, ठीक है। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल के ये वाला और ये वाला, अब अपर कर्व माइनस लोअर कर्व लगा दिया, ठीक है। Next topic, determination of parameters, ठीक है। इसमें फर्स्ट नोट क्या बोला गया है, while writing the area in terms of parameters we should ensure that that expression retained for area, ये ठीक है, should be positive and no area is getting cancelled in between, ठीक है, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं, find the value of alpha for, for which the area enclosed by this curve and this y is equals to alpha is nine by four. ठीक है, कौन कौन सा कर्व है, y is equals to four upon x square, x is equals to one and y is equals to alpha is nine by four. ये एरिया निकालना है मेरे को, सॉरी एरिया नहीं निकालना है, एरिया नाइन बाई फोर है तो अल्फा का वैल्यू बताना है। ठीक है, अब खींच लो, फोर अपॉन एक्स स्क्वायर जो आएगा वो एक ग्राफ इधर आएगा और एक लेफ्ट में आएगा, तो लेफ्ट वाला तो यूजलेस है। फिर एक line x is equals to one ये आ गया, जैसे x axis origin y axis, y is equals to alpha एक हॉरिजॉन्टल लाइन आएगा। ठीक है, अब वो हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे भी हो सकता है एंड यहाँ पे भी हो सकता है। ठीक है, तो एरिया लिखते समय integration does not give you the area. ठीक है, तो एरिया लिखते समय we should be, we should be conscious कि क्या लिखना है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लिया मैंने बोला कि एक पैराबोला है ये, ठीक है, ये रूट मान लिया दो है, ये रूट मान लिया दस है, तो ये कितना हो जाएगा छः। फिर मैं बोलूँ कि अल्फा का वैल्यू बताओ such that area bounded by this parabola and x axis, ये ठीक है, between x is equals to six and x is equals to alpha is कुछ भी से एट। सही है। अब अगर मान लिया तो फिर मैं कैसे करूंगा, x is equals to six तो ये हो गया, x is equals to alpha के करस्पॉन्डिंग पहली बार तो दो केसेस बन जाएंगे, अल्फा राइट पे या लेफ्ट पे। ठीक है, अब मान लिया मैंने बोल दिया कि अल्फा राइट पे, ठीक है, अगर मान लिया उसने क्या बोला कि एरिया कितना है एट, मैंने ये एरिया कैलकुलेट किया, ये मान लिया एरिया ट्वेंटी आ गया। ठीक है, तो उसका मतलब क्या है कि टेन से पहले पहले ही कहीं अल्फा होगा जिसके करस्पॉन्डिंग एरिया एट आ जाएगा। तो how I will write the expression something like this, six से लेके अल्फा तक वाई डी एक्स, और because below x axis है तो माइनस लगा लिया, this should be equals to eight. ये ठीक है, वाई की जगह वो पैराबोला लिख लिया, क्यूबिक आ जाएगा उसको इंटीग्रेट कर लिया, इंटीग्रेट करके कुछ आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब जो आंसर आया, मान लिया वहां से अल्फा का वैल्यू मान लिया कुछ ऐसे आ गया, जीरो मान लिया, ठीक है, जीरो और मान लिया नाइन एंड से थर्टी, ठीक है, समथिंग लाइक दिस। तो अब इसमें क्या है कि जब मैंने एक्सप्रेशन लिखा था उससे पहले मैंने ये पूरा एरिया कैलकुलेट किया, ठीक है, और ये एरिया कितना आया टोटल ट्वेंटी, तो मेरे को एरिया कितना चाहिए एट। इसी से मेरे को पता लगा कि अल्फा एक पक्का बीच में आ जाएगा। ठीक है, तो जब मैंने ये एक्सप्रेशन लिखा then it is understood that alpha should lie between six and ten. तो इन सब में से यही वैल्यू एक्सेप्टेबल होगा, बाकी रिजेक्ट हो जाएगा ये। ठीक है, ये थर्टीन को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि क्या होगा कि अगर मैंने मान लिया ऐसे एक्सप्रेशन लिखा तो यहाँ से लेके मान लिया ये जो एरिया है ये तो आठ आ गया, उसके आगे मान लिया ये कितना एरिया आ गया ट्वेल्व, अगर टोटल ट्वेंटी था तो। ठीक है, थर्टीन आंसर क्यों आया, क्योंकि इंटीग्रेशन सिक्स से लेके थर्टीन तक का आठ ही आ रहा होगा। क्यों आठ आ रहा होगा, क्योंकि ये जो एरिया ट्वेल्व आया और ये जो एरिया माइनस ट्वेल्व आया ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा, तो इंटीग्रेशन का वैल्यू तो फिर भी एट आ गया। सही है, तो इसलिए हमें अपने दिमाग में क्या बैठा के रखना चाहिए कि integration is not area, integration is algebraic area. तो उसमें से एरिया का एक्सप्रेशन क्या होगा ये मेरे को समझ में आना चाहिए। ठीक है, तो इनमें से थर्टीन रिजेक्ट हो जाएगा ये मेरे को समझ में आना चाहिए, एक्चुअल आंसर तो नाइन ही है। ठीक है, वैसे अगर सिक्स से लेके थर्टीन तक ये जो नंबर्स मैंने फॉर एग्जांपल लिया है उनके हिसाब से अगर हम सिक्स से लेके थर्टीन तक का बाउंडेड एरिया बोलें तो ये एट आ जाएगा एंड ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व एरिया थोड़ा ना कैंसिल होगा, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, तो eight plus twenty four thirty two area आएगा अगर हम एरिया की बात करें। Algebraic area will be eight, इसलिए वो मिसलीडिंग वैल्यूज आ रहा है, इसलिए हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि जिस हिसाब से हमने इंटीग्रल का एक्सप्रेशन लिखा है और जो ऑब्टेन्ड वैल्यू आ रहा है वो इन लाइन है या नहीं। ठीक है, now let me come to this question. इसमें क्या बोला गया कि y is equals to alpha, x is equals to one और इस कर्व के बीच में एरिया क्या है। तो अगर y is equals to alpha इस पॉइंट से ऊपर है, ठीक है, वैसे ये पॉइंट क्या है x is equals to one and इस कर्व को सॉल्व कर लो तो y is equals to four आ गया। तो अगर ये फोर से ऊपर है तो ये एरिया हो जाएगा, अगर फोर से नीचे है तो ये एरिया हो जाएगा। ठीक है, अच्छा कुछ क्वेश्चन में मैं प्रिडिक्ट भी कर सकता हूँ। हमने क्या किया कि जैसे एरिया कितना चाहिए नाइन बाई फोर और कर्व क्या है ऐसे करके, ये जो एरिया है, जैसे ये जो एरिया है वो इसी रीजन में से आएगा, ये एरिया ऊपर इन्फिनिटी तक जा रहा है और दिख रहा है क्योंकि ये हाइट लगातार बढ़ता ही जा रहा है तो एरिया इन्फानाइट है। तो क्वेश्चन शुरू करने से पहले ही मैं ये बोल सकता हूँ कि एक अल्फा तो ऊपर पक्का आएगा ही आएगा, जिससे एरिया नाइन बाई फोर आ जाएगा, क्योंकि मेरे पास इन्फानाइट एरिया अवेलेबल है। ठीक है, तो अल्फा का एक वैल्यू चार से बड़ा पक्का आएगा। नीचे वाला जो एरिया है उसमें क्या है कि ये एसिम्प्टोटिक एरिया है, तो अगर मैं इस पूरे एरिया को कैलकुलेट करूं मान लिया, ठीक है, और पूरा एरिया मान लिया दो आ जाए, इसका लिमिटिंग वैल्यू दो आ जाए, तो नाइन बाई फोर तो आ ही नहीं सकता नीचे से, तो फिर हमने रिजेक्ट कर दिया, नीचे कुछ देखा ही नहीं। अगर मान लिया ये पूरा एरिया ट्वेंटी आ जाए। वैसे इसमें पूरा एरिया कितना आएगा, फोर बाई एक्स स्क्वायर को इंटीग्रेट किया तो फोर बाई एक्स टाइप आ जाएगा, इसमें वन और इन्फिनिटी रखा तो ये फोर आ जाएगा। उसका मतलब क्या है कि ये फोर एरिया अवेलेबल है और मेरे को नाइन बाई फोर चाहिए which is less than four, इसलिए एक नीचे भी वैल्यू पक्का आ जाएगा, मतलब यहाँ पे कहीं इतना एरिया होगा जो नाइन बाई फोर के बराबर है। तो क्वेश्चन शुरू करने से पहले I can predict कि एक अल्फा का वैल्यू चार से बड़ा पक्का आएगा और एक जीरो और चार के बीच में आएगा। ठीक है, अब ये करके हमने केस बना लिया कि अगर अल्फा चार से बड़ा है तो फिर जो एक्सप्रेशन है वो ऐसे लिखा जाना चाहिए। ठीक है, upper curve minus lower curve करके ऊपर ये वाला एरिया लिखने के लिए अपर कर्व लाइन हो गया, लोअर कर्व कर्व हो गया, तो ये हो गया लाइन माइनस जो भी दूसरा कर्व है। फिर केस टू में इसको सॉल्व कर लिया आगे चल के, ये ठीक है, तो सोल्यूशन देख लिया, ये ये सब सॉल्व करने पे ये आ जाएगा। ये रूट अल्फा में क्वाड्रेटिक है तो उसको सॉल्व कर लिया, अल्फा का दो वैल्यू आया because case one में हमने ये माना था कि अल्फा चार से बड़ा इसलिए ये रिजेक्ट हो गया, ये वैल्यू आ गया। ठीक है, फिर केस टू में उल्टा हो गया। केस टू में क्या होगा कि कर्व ऊपर हो गया ये वाला एरिया और लाइन नीचे हो गया, तो ये लाइन ये कर्व, इसको इंटीग्रेट कर लिया एंड सॉल्व, ये फाइनल वैल्यूज आ गया। जैसे हमने शुरू में प्रेडिक्ट किया था एक वैल्यू चार से बढ़ाएगा, एक चार से छोटा आएगा। ठीक है, फिर ये नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लिया आपने। ठीक है, फिर और आगे क्या है, last article maximum and minimum area. ठीक है, अब इसमें मैं पहले ऐसे ही समझा देता हूँ कि मान लिया एक ये x is equal to a and x is equal to b दे रखा है और एक मोनोटॉनिक फंक्शन है ये, ठीक है, मोनोटॉनिक मतलब या तो इंक्रीज कर रहा है या डिक्रीज कर रहा है। ठीक है, ये पॉइंट मान लिया कैपिटल ए है, ये पॉइंट मान लिया कैपिटल बी है, या तो इंक्रीज कर रहा है इंटायरली या डिक्रीज कर रहा है। अब मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचा एंड मेरे को ऑब्जेक्टिव क्या है कि इस कर्व एंड उस लाइन के बीच में एरिया मिनिमम चाहिए। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल अगर मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन मान लिया यहाँ खींचा यहाँ, तो बाउंडेड एरिया कौन सा हो जाएगा, ये वाला। अगर इसके ऊपर खींचा तब इन दोनों between x is equal to a and x is equal to b curve और लाइन के बीच का एरिया कितना होगा, ये शेडेड रीजन तो आएगा ही आएगा, प्लस ये और एक्स्ट्रा आ गया। तो अब you can appreciate कि अगर मैं इस लाइन को ऊपर ले जाऊँ तो एरिया बढ़ता ही चला जाएगा, इनफाइनाइट तक चला जाएगा। सेम लॉजिक यहाँ पे होल्ड करेगा कि अगर लाइन यहाँ से पास कर रहा हो ठीक है, तो ये वाला एरिया आ गया। अगर लाइन और नीचे किया तो इतना एरिया और बढ़ गया। तो अगर मैं इस लाइन को नीचे ले आता चला जाऊँ तो एरिया बढ़ता ही चला जाएगा फिर इन्फिनिटी की तरफ। उसका मतलब क्या है कि अगर ये मोनोटॉनिक फंक्शन है और एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है, उस लाइन और इस कर्व के बीच में अगर मेरे को मिनिमम बाउंडेड एरिया चाहिए तो वो लाइन इस कर्व को कट करना चाहिए बिटवीन ए एंड बी, क्योंकि बी के बियॉन्ड जाने पे भी एरिया बढ़ रहा है, ए के नीचे जाने पे भी एरिया बढ़ रहा है, तो जो मिनिमम एरिया वाला है वो इन्हीं के बीच में आएगा, क्योंकि इस डायरेक्शन में तो इंक्रीजिंग फंक्शन एरिया। ठीक है, तो वो एरिया मान लीजिए ये तो हमारा ऑब्जेक्टिव है। ठीक है, ये मान लिया पॉइंट क्या है, सी। तो जैसे जैसे सी चेंज होगा वैसे वैसे ये एरिया चेंज होगा। ठीक है, तो अब मिनिमम एरिया कब आएगा, अब वो पहले तो मैं ऐसे बता देता हूँ कि जो इंटरवल है ए और बी, उसका जो मिड पॉइंट होगा ए प्लस बी, उसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट होगा वहां से जब हॉरिजॉन्टल लाइन पास करेगा तब मिनिमम एरिया आएगा। ठीक है, क्या मतलब है ये, ठीक है, ये मान लिया ए है, ये बी है, ये A plus B by two है। जब लाइन यहां से क्रॉस होगा तब जाके ये एरिया प्लस ये एरिया मिनिमम एरिया होगा। ठीक है, तो एक्स एक्सिस पे A plus B by two, X axis पे जो इंटरवल है उसका जो मिड पॉइंट होगा उसके करस्पॉन्डिंग जब लाइन होगा, ये इस वाले पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है A plus B by two, Y coordinate कितना हो जाएगा F of A plus B by two. अगर एक्स कोऑर्डिनेट एक्स है तो वाई कोऑर्डिनेट एफ एक्स होगा, उसको यूज करके। ठीक है, ये एरिया मिनिमम क्यों होगा वो अभी हम सोल्यूशन पे देखेंगे। और दूसरा नोटिस करने लायक पॉइंट क्या है कि जो मिड पॉइंट है, ये मिड पॉइंट वो एक्स एक्सिस वाले इंटरवल का मिड पॉइंट है, ये वाई एक्सिस वाले इंटरवल का मिड पॉइंट नहीं है। इसका मिड पॉइंट तो और कहीं आएगा, इसके करस्पॉन्डिंग एरिया मिनिमम नहीं आएगा। सही है, हॉरिजॉन्टल लाइन अगर हमने लिया है तो एरिया मिनिमम किसके करस्पॉन्डिंग आएगा, जो एक्स एक्सिस पे इंटरवल है उसके मिड पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट है एम वन, वाई एक्सिस से कोई मतलब नहीं। ठीक है, अब इस बात को प्रूव कैसे किया है कि ये हो गया जो मिड पॉइंट है वो के ले लिया, तो जैसे अभी हमने ये एरिया ले लिया था उसको उसने के बोल दिया, तो ए से लेके के तक तो लाइन ऊपर, ठीक है, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, एक्स कोऑर्डिनेट के है तो वाई कोऑर्डिनेट एफ के हो जाएगा, तो ये लाइन हो जाएगा वाई बराबर F K, this is of course y is equal to F X. तो ये एरिया और ये एरिया को मिनिमाइज करने के लिए ए से लेके के तक, तो एफ के ऊपर है एफ एक्स नीचे, तो उसकी वजह से ये आ गया F X, F K minus F X, आगे जाके उल्टा हो गया, ये ठीक है। अब एफ के जो है वो इंटीग्रेशन के लिए कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन में तो इंटीग्रेटिंग वेरिएबल x है, तो इसको इंटीग्रेट कर लिया। एफ एक्स को तो ऐसे ही छोड़ दिया, वो तो पता ही नहीं है, तो इंटीग्रेशन तो होगा ही नहीं, तो वो एफ एक्स को ऐसे ही छोड़ दिया। अब इसको डेफिनेट इंटीग्रेशन में जो हमने समझाया था कि डिफरेंशिएशन ऑफ इंटीग्रल, वो यूज कर लिया, ये ठीक है। This is, these steps are very obvious. तो लास्ट में आके ये आ गया k is equals to a plus b by two, ठीक है। एक इलस्ट्रेशन देख लिया हमने इसके बेसिस पे। If the area bounded by f x बराबर x cube by three minus x square plus a, ये एक क्यूबिक फंक्शन है, and x axis between x is equals to zero and x is equals to two is minimum, then find value of a. तो एक मिनट के लिए क्या करो, तुम ए को भूल जाओ। हमने ऐसे लिखा एफ एक्स बराबर x cube minus three x square by three, तो this is x square by three x minus three, तो एक रूट तीन हो गया और जीरो जीरो रिपीटेड रूट हो गया। तो जो इसका ग्राफ है that will look like this, एक रूट तीन हो गया और जीरो जीरो रिपीटेड रूट हो गया। ये ग्राफ कब आएगा? जब हमने ए को छोड़ दिया, या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं ए को जीरो ले लिया, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करो तो जो ये मिनिमा का पॉइंट है वो दो पे आ जाएगा, ठीक है। ओके, चलो यही करने दिया, सॉरी ये ग्राफ बना रखा है, हाँ ये जो मिनिमा वाला पार्ट है वो दो पे आ जाएगा। अब उसने क्या बोला है, क्या चाहिए, x is equals to zero, x is equals to two के बीच में, मतलब इसके बीच में। तो इसके बीच में you can see जो ग्राफ है वो ऐसे करके, मतलब ये टू हो गया, जीरो हो गया, यहाँ पे इधर। तो ये जो ग्राफ है ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है, मोनोटॉनिक है, ठीक है, पहला चीज। अब इसने क्या बोला, इस कर्व एंड एक्स एक्सिस के बीच में मिनिमम बाउंडेड एरिया चाहिए, ठीक है। तो अब क्या होगा कि ए को चेंज करने का इफेक्ट क्या होगा कि कर्व ऊपर नीचे शिफ्ट होगा, या फिर हम ऐसे ही बोल सकते हैं कि कर्व को तो यहीं पे रखा, ए को चेंज करने से क्या होगा, ये जो एक्स एक्सिस है ये ऊपर नीचे शिफ्ट होगा, रिलेटिवली तो एक ही बात है। कर्व को दो यूनिट ऊपर शिफ्ट करें या फिर कर्व को वहीं रखे, एक्स एक्सिस को दो यूनिट नीचे शिफ्ट कर दें, दोनों एक ही बात है, ठीक है। तो इफेक्टिवली अब क्या हुआ कि मेरे पास जीरो से टू तक एक मोनोटॉनिक कर्व है और एक हॉरिजॉन्टल लाइन है विच इज एक्स एक्सिस, इन दोनों के बीच में मिनिमम एरिया चाहिए। तो ऑफकोर्स जो एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में जो मिनिमम मिड पॉइंट है वन, उसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट आएगा वहां से एक्स एक्सिस पास करना चाहिए, ठीक है। तो इसमें मतलब y बराबर x cube by three minus x square में मैंने x is equal to one रखा, तो वन रखने पे कितना हो गया, माइनस टू बाई थ्री। ठीक है, तो अब मेरे को दोबारा समझाने दो कि जो ग्राफ है वो ऐसे है। ठीक है, दिस इज टू ज़ीरो, यहाँ पे कहीं वन है, दिस के करस्पॉन्डिंग ये वाला वैल्यू कितना है, माइनस टू बाई थ्री। हम्म, तो ये ग्राफ किसके करस्पॉन्डिंग बना है, व्हेन ए बराबर जीरो। तो ए का हम क्या वैल्यू लें कि एरिया मिनिमम आए, उसके लिए ये वाला पॉइंट एक्स एक्सिस पे होना चाहिए। उसका मतलब क्या है कि इस पॉइंट को यहाँ तक पहुँचाने के लिए टू बाई थ्री इसमें जोड़ना पड़ेगा, तो ए का वैल्यू कितना होना चाहिए, टू बाई थ्री। तो ए बराबर टू बाई थ्री लेने से क्या होगा, पूरा ग्राफ वाई में टू बाई थ्री ऐड हो गया, तो पूरा ग्राफ टू बाई थ्री यूनिट ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो इसलिए वैल्यू ऑफ ए कितना है, टू बाई थ्री। ठीक है, I guess. फिर एक ये क्वेश्चन है, ये पढ़ लो अपने आप। इसका डायग्राम ये नहीं है, ये गलत है, ये डायग्राम अगले क्वेश्चन का है। ठीक है, ये इस क्वेश्चन का सोल्यूशन पढ़ लिया। हाँ, ये नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, let C one and C two be the graph of y is equals to x square and y is equals to two x respectively. ठीक है, तो हमने एक ग्राफ बना लिया y is equals to x square ये and y is equals to two x ये। ठीक है, then where x belongs to zero से वन, उसका मतलब क्या है, चलो मैं यही बना देता हूँ। Y is equals to two x एक ग्राफ हो गया, y is equals to x square दूसरा ग्राफ हो गया, and we are concerned with this interval only, zero से लेके वन तक। And C three be a graph of y is equals to f x where f zero is equals to zero. तो ओरिजिन से पास करने वाला एक तीसरा ग्राफ है, and x lies between zero and one. वही जीरो एंड वन का मतलब क्या है कि we are concern with only this interval as shown. As shown का मतलब क्या है कि ये ग्राफ ऑलरेडी दे रखा है हमें ग्राफ में, तो जो तीसरा ग्राफ है वो ये ग्राफ है, ओरिजिन से पास कर रहा है। ठीक है, और फिर आगे क्या लिखा है, दिस इज, ये लिखा है for a point P on C one, ये, ये सी वन है, ये सी टू है, तो हमने सी वन के ऊपर एक पॉइंट लिया, मान लिया ये पी, ठीक है, और एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के पैरेलल लाइन खींचा। ठीक है, तीसरा ग्राफ कुछ ऐसे जा रहा था।
Parallel to x axis intersect C2 and C3 in Q and R. तो मतलब ये पॉइंट Q हो गया, ये वाला पॉइंट R हो गया, respectively for each position of P, area of OPQ मतलब ये वाला area and area of OPR ये वाला एरिया बराबर है, then find fx. Okay, again let me show you on a bigger map, bigger graph. ये एक लाइन है y is equals to two x जिसको C2 बोला गया, ठीक है। फिर एक ये पैराबोला है y is equals to x square, और फिर एक तीसरा कर्व और दे रखा है कुछ ऐसे करके y is equals to f x, ये अननोन कर्व है जिसके निकालना है। अब उसने क्या बोला कि इसके ऊपर ये ठीक है, इसके ऊपर एक पॉइंट लिया P, वहां से एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचा, एक वर्टिकल लाइन खींचा, उसने इसको यहाँ पे कट किया Q पे और इसको यहाँ पे कट किया R पे, सही है। और इस तरीके से कट किया, मतलब कर्व में खूबी क्या है या प्रॉपर्टी क्या है कि ये दोनों एरिया हमेशा बराबर है। P point कोई भी ले लिया जीरो और वन के बीच में, ये दोनों एरिया हमेशा बराबर है। तो फिर मेरे को ये बताना चाहिए, फिर मेरे को ये बताना है कि ये कर्व कौन सा है, ठीक है। तो y is equal to x square है, इसके ऊपर एक हम parametric point alpha comma alpha square ले सकते हैं, तो ये अल्फा हो गया, ये अल्फा स्क्वायर हो गया। इन दोनों एरिया को लिखने के लिए जैसे पहले इस एरिया को लिखा, ये एरिया y axis पे इंटीग्रेट हो जाएगा आराम से, क्योंकि y axis पे क्या होगा, राइट कर्व हमेशा ये पैराबोला रहेगा, लेफ्ट कर्व हमेशा लाइन रहेगा, तो मेरे को इंटीग्रल ब्रेक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इस एरिया को हम क्या लिखेंगे, जीरो से लेके alpha square right curve, y axis पे इंटीग्रेट करें तो डी वाई, डी वाई तो दोनों कर्व से निकाल के y रखा, यहाँ से y तो सिंपली क्या हो गया एक्स स्क्वायर, और यहाँ से मतलब y के टर्म्स में रखा तो यहाँ से सॉरी y के टर्म्स में यहाँ से x निकाल के रखा, तो ये this will be root y, this will be y by two. तो राइट curve minus left curve, this is equals to ये वाला एरिया हो गया, ये वाला एरिया एक्स एक्सिस पे इंटीग्रेट कर लिया तो जीरो से लेके अल्फा तक, अपर कर्व, अब यहाँ पे y लिखेंगे तो अपर कर्व के लिए y क्या है y स्क्वायर, लोअर कर्व के लिए y क्या है f x times d x, ये हो गया। And this is true for all alpha.
अब हमने उसके लिए क्या किया, ये तो वैसे इंटीग्रेट हो जाएगा, इसमें क्या है कि एफ एक्स अननोन है तो एफ एक्स इंटीग्रेट हो गई, ठीक है। तो ये टर्म, ये टर्म और ये टर्म इंटीग्रेट हो जाएगा, बट फिर उसके बाद एफ एक्स का इंटीग्रल बचेगा। तो जब तक मेरे को एफ एक्स नहीं पता इंटीग्रेट कर नहीं सकते। तो अगेन जैसा हमने डिटर्मिनेशन ऑफ फंक्शन बोला था डेफिनेट इंटीग्रेशन में, कि फिर हमने क्या किया, डिफ्रेंशिएट कर दिया। अगर डिफ्रेंशिएट करना है तो फिर इन तीनों को भी इंटीग्रेट करने का कोई सेंस नहीं बनता, तो हमने सीधा सीधा ऐसे ही डिफ्रेंशिएट कर दिया अल्फा के रिस्पेक्ट में। तो will get two alpha, alpha minus alpha square by two, alpha into alpha square minus F alpha, ठीक है। अब इसमें क्या करो, सारे टर्म्स को एक तरफ करो, तो यहाँ से आ जाएगा एफ अल्फा बराबर something for all value of alpha between zero and one. अगर एफ अल्फा आ गया तो अल्फा की जगह एक्स रख दिया तो एफ एक्स आ गया, ठीक है। दैट्स इट, ये हो गया सॉल्व। तो इसके साथ हमारा एरिया चैप्टर खत्म हो गया। एरिया में जो मेरे को पढ़ाना था वो मैंने पढ़ा दिया है, एंड दिस इज इट।